दिखिए अगर परदोश का व्रत नहीं कर सकते परदोश के दिन आप व्रत नहीं कर सकते मानलो आपसे भूका नहीं रहा जाए परदोश का व्रत नहीं कर सकते परदोश के दिन आप भूके नहीं दे सकते मंदिर भी नहीं जा सकते दिया भी नहीं लगा सकते तो श्यू महापुरान की कथा करती है कि प्रदोश के दिन प्रदोश काल में अपने ही दर्वाजे के पास में देवदी देव महादेव का इस्मरण करकर अच्मी की व्रदी के लिए कारिसिद्धी के लिए संपदा को प्राप्त करने के लिए आप अपने ही दर्वाजे के पास में एक दीप लगा सकते हैं कौन से दिन प्रदोश के एक बात और अच्छे से समझ लीजिए जो बच्चे चिर्चिड़े होते हैं चाहे घर में बेटे हो बहुए हो सास हो ससूर हो परिवार में चोटे-चोटे बच्चे हो चेचड़ प्रवत्ती करते हो या चेचड़ा सुभाव हो जड़ा-जड़ा सी बात में क्रोध आजाता हो बोलने का भान नहीं रहे पाता हो शब्दों के बान चलते हो तो महारा जा प्रदोश के दिन प्रदोश काल में बेल पत्री के पेट के नीचे एक जो पत्ता आपके पास में हो पान का मिल जाए तो पान का पीपल का मिल जाए तो पीपल का बेल पत्तर का उस पत्ते पर मात पत्ते पर मात थोड़ा सा शहद और साथ दाने चावल के रख कर घी का दिया लगा दो प्रवति करता हो जिसको बोलने का बान नहीं होता हो सम्मान नहीं देता हो अप्षब्द कहते हैं उनका इसमर्ण करकर छोड़ेंगे एक दम एक प्रदोश करेंगे दूसरे प्रदोश तक तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है दो तीन प्रदोश करकर देखिए बाबा करपा करेंगे